हाई दोस्तों मैं हूँ प्रफूल आज हम बात करेंगे मर्कुषिस के राउटर के डीटेल्स के बारे में क्योंकि मुझे कमेंट भी आये थे कि आप इसका पूरा कॉन्फिरेशन का ब्रीव भी बना दीजिए और उसके साथे साथे रांपूर्ड क्या होता है रांपूर्ड क करेंगे इसकी तो यह बहुत ही अच्छा है राइट वेट है इसमें आप अगर लाइट डेखेंगे तो यहां पर आपको क्लियरली दिख जाएगा यहां पर देखिए ऐसा एस करके राइट है एक वाइफाइगा लाइट है वैन का और लैन का तो इसके बारे में जानेंगे क्या है किस तरह से लाइट होता है और उसका क्या-क्या यूज होता है और यह हमारे पास है चार एंटिनास वन टू टू ट्री एन फो एंटिना है उसकी एक फ्रिक्वेंसी रहती है 5 db 10 db 8 db तो उसकी सबसे वह तो मैं आपको डेटल में बता दूंगा क्या है एक इसका फ और अगर हम बात करेंगे इसके पीछे की connectivity क्या है किस तरह से रहती है इसके तो देखे मैंने भी यह connect किया है तो यहां पे भी आपको पीछे चार port मिलेंगे एक तो यह power का है यहां पे फिर यह WPS बटन है दिखे का आपको WPS reset करके बटन है इसका भी आपको यूज में बता हूँगा वो क्या है पहले तो हम पॉर्ट देखेंगे कि क्या-क्या है कहां लगते हैं तो इसको अपको करेंगे कि अभी है यह off है लाइट आपको कुछ नहीं दिख रहे होगी बाइस देखो कुछ मी नहीं है जैसे ही मैं इसको प्लग करूँ यहाँ पर देखी यह प्लग करना है यहाँ पर तो मैं इसको प्लग करके दिखाता हूँ जैसे ही मैं प्लग करूँगा देखी है सिस मतलब यह सिस्टम में चालू हो गया है एंटिन इसके साथ है इसका वायरल है इसका जो इन्पूट आया हुआ है यह कहां से आया है एक चोटा सा बॉक्स है इसमें लिखिए सिस्टम लिंक एक्टिविटी और आरीजी करके है आपर लिखा हुआ है तो इसका भी मैं आपको मिनिंग बताओं को क्या है तो इसमें भी देखिए तीन यहां पर देखने को म मिलने इन्पूट मिलता है इंटरेट करेक्टिविटी और यहां से जो लाइन निकल गया है वह लगी है इस राउटर को इसके थ्रूँ यह एंटिनस के थ्रूँ हमें नेटवर्क इंटरनेट मिलता है तो यह जो है डिजी शॉल का है यह भी जब यह परनेक्शन लेंगी ब यहां को आंपर माूंड कर सकते हैं वह मुवेबल मतलों जिस साइड में बैठेंगे आप जो सिधा रख दिया तो यहां के इसके तरू जो सिगनल आता है वो आपके phone या पी laptop टाबलेट जो भी है उसको catch करके इतना ही आप उसी direction पर करेंगे उतना आपको अच्छा network coverage मिलेगा signal मिलेगा और उसके तुरू आप इंटरनेट का connectivity या फिर इंटरनेट यूज़ कर सकता है जोस्तो यह जो blink हो रहा है यह जो light है यह blink हो रहा है आरीजी व इंटरनेट का connectivity अभी चला गया है जब यह green blink होता रहेगा तो इसका मतलब आपका connectivity हाँ पर चालू है उसके बाद यह आप प्रॉपर्ली इंटरनेट यूज़ कर सकते है जब light नहीं रहेंगे तो इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है तो तुरन समझ में आ जाएगा कि कुछ issue है यहाँ पर red है red maximum एक तो आपका fiber का issue रहेगा तो ही आ जाता है वरना यहाँ पर ऐसा देखने को नहीं मिलता है और कभी कभी yellow आता है yellow का मतलब है तो इसका मतलब कि fiber में कुछ issue नहीं है fiber connection के line में खाली कुछ issue है जो भी है service provider के यहाँ पर है कुछ down हो गया server down हो गय पर नहीं मिलेगा लेकिन red है तो इसका मतलब है अगर आपका connectivity का है यहाँ पर कुछ issue रहेगा fiber का या फिर fiber कहीं पर cut होगा तो दोस्तों पहले तो हमें एक web page पर जाना है जिसमें पहले तो आपका router यहाँ पर connect रहना चाहिए wifi यहाँ पर connect होना चाहिए जैसे कि मैंने यह connect करके रखा हुआ है उसके बाद आपको जाना है browser पर कोई भी browser जाने के बाद 192 168.1.1 डालना है आपको उसके बाद एंटर करना है तो यह screen आपको मिल जाएगी यह screen मिलने के बाद आपको आपका password यहाँ पर and press करना है password प्रेस करने के बाद आपको इस तरह का पूरा screen window है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा उसके बाद लेप साइड में आपको device management connected device कौन से है वो यहाँ पर मिल जाएंगे network connection टाइप जो है triple P OE करके है wireless जो है यहाँ पर 2.4 GHz एक आपका ID बनेगा और 5 GHz का ID बनेगा जो कि मैंने अभी connect किया है वो 5 GHz का है तो first device management में आपको कौन से device connect है या कोई block किये है उसके device के detail आपको मिल जाएंगे network connection टाइप जो है triple P OE वहाँ पे click करने के बाद यह इस तरह का आपको detail मेंने का connection टाइप आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर static dynamic triple P OE L2DP PPTP जो भी हम लोग fiber connectivity लेते है उसको triple P OE से ही configure होता है mostly उ user name जो है वो मेरा user नमा आ जाएगा password आ जाएगा वह आपका जो IP आपको assign किया है वो DNS server आपको मिल जाएगा है यह detail है यह basic details है आपको मिलेंगे उसके बाद है third वाला wireless तो उसमें जो आपका 2.4 GHz का wireless और 5 GHz का जो connection है उसका आप अपना खुद का नाम नाम से या फिर office से कोई भी आपका Wi-Fi connection यहाँ पर बना सकते है और उसका password भी आप यहाँ पर दे सकते है नेक्स अब हम चलेंगे एडवांस सेटिंग में एडवांस में जाने के बाद आपको यहाँ पर वैन सेटिंग पहले तो मिल जाएगा तो इसमें भी आप connection यापका triple पी जो भी अपने configure क्या है वहाँ पर डालना है यूजर एडी password डालना है वह आपको configure करना है यह जो है wireless connectivity के लिए रहता है तो जो भी wireless connectivity रहेगा यानि कि Wi-Fi आप connect करेंगे आपका phone, mobile, tablet यह login through आपको change कर सकते है यह configuration आपको करना पड़ेगा उसके बाद है land setting, land setting में भी तो वहाँ से यह configuration यूज होता है, maximum यह तो by default हो जाता है आपको उसमें कुछ changes करने की जरूवत नहीं है, IPv6 में जाएंगे तो वहाँ पर आपको disable करके लिखा होगा, जब भी अगर requirement है तो ही आप यह configuration कर लिए, यह maximum जो भी office रहते हैं बड़े वाले तो यहाँ पर यूज होता है, IP TV जो है अगर आपके वास IP TV रहेगा वहाँ से आप connect कर सकते है, Mac address settings में Mac address का पर detail मिल जाएगा, DSCP server में आपको detail मिल जाएंगे, IP and Mac binding में आपको detail मिल जाएगा, कौन-कौन से आपको यहाँ पर connected है, फिर 2.4 GHz वाला wireless जो antenna है उसमें दो antenna है, वो 2.4 GHz के frequency वाले है, जो दो बाकी के antenna है, वो 5 GHz के frequency वाले है, तो इसलिए इसका भी हम लोग अलग से configuration कर सकते हैं, और आपको अगर चाहिए, तो गेस के लिए आप भी यहाँ पर password दे सकते हैं, या फिर blank रख सकते हैं, और उनको भी आप उनका bandwidth जो है, कितना bandwidth यहाँ पर देना है, उनको वो भ अगर requirement रहेगा, तो इसके हिसाब से आप यह यूज कर सकते है, advanced user में आप virtual users है, UNPNP वो आपको details यहाँ पर सारे मिल जाएंगे, जो भी आपको requirement रहेगा, अगर तो यह use करेंगे, जो by default है, वो ही हमें रखना है, कुछ requirement होती ही नहीं है, changes करने की, इसके वादे system tool, तो यहा local management में all local devices, यहाँ पर आप allow कर सकते है, नहीं कर सकते है, इसको अगर allow नहीं करेंगे, तो local device जो है, आप यहाँ पर connect नहीं कर सकते है, तो यहाँ पर आप लोग permission भी दे सकते है, कि कौन-कौन सा device यहाँ पर use हो सकता है, time setting तो time आपको मिल जाएगा, firmware जो है, इसका firmware रहता है हर एक router का, तो अगर आपको नया वाला कोई firmware आया है, तो यहाँ पर आपको डालने के लिए, आपको पहले मर्कुसिस के router के website पर जाना है, उसका आपका model नमर डाला है, और जो अप्डेटर firmware है, वो डाउड़ोड करके लेना है, यहाँ पर सेम web page पर आके firmware और अप्डेड पर आते, ब्राउज करके, आपको वाँ पे वो फाइल सिलेक करने है, और अप्डेड कर दे रहा है, अप्डेड होने के बाद, आपका firmware वाँ पर अप्लाय हो जाएगा, रिस्टोर है बैक अप में, आप आपका जो setting जो किया है, वो आप बैक अप कर सकते है, रिबूट में यहां पर बहुत सारे option आप दिये है, आप यहां से pink करके, pink packet size सब यहां पर चेक करके, diagnostic कर सकते हैं, कहां पर issue आ रहा है, उसके बाद है system log, तो आपको ने कितनी बार यहां पर login किया है, कितना time आपने यूज किया है, उसका पूरा detail आपको मिल जाएगा, quick setup में आप अगर आपको नेक्स करना है, बस नेक्स करके, आपका setup कर देगा, अगर आपको इसमें भी कुछ doubt है, तो आप मुझे comment करके बता दीजिए, तो वो भी particular function है, उसके बारे में आपको बता दूगा, detail में आपको वीडियो ते दूगा, क्योंकि यह बहुत बड़ा lengthy video हो जाएगा, अ और बगलोले बेराय को कदा बना आवुले, साथे साथ और को स्लिक खर्णा ना बुले, ताकि मेरे आनेवले हर वीडियो का notification आपको मिलता रहे, थैंक्यू, क्योंकि बिले